हाय ऑल, welcome है आपका Samad's Kitchen में। चलिए आज कुछ बहुत ही स्पेशल बनाते हैं, मुर्ग मुसल्लम। तो मुर्ग मुसल्लम ये जो हम बनाने जा रहे हैं ये बहुत ही फ्लेवरफुल, बहुत ही एरोमेटिक और इतने अमेजिंग इसमें मसाले पड़े हैं जिनका एक बहुत ही अलग टेस्ट आएगा, बहुत ही मज़ेदार। इसको मतलब आप खाने के बाद इसका टेस्ट शायद ही आप कभी भूल पाएँ। मुर्ग मुसल्लम मुगलई रेसिपी है, बहुत ही यूनिक। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है एक फुल chicken जो को अच्छी तरह से धो के वॉश कर लिया और इसमें लगा रही हूँ डीप कट्स। इसी तरह से आप भी हर जगह डीप कट्स लगा लें। इससे लगाने से ये फ़ायदा होगा कि सारा इसमें मसाला एब्जॉर्ब कर लेगा और अंदर तक इसमें फ्लेवर जाएगा। तो सबसे पहले हम इसको मैरिनेट करेंगे अदरक लहसुन के पेस्ट के साथ। तो यहाँ पे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है मैंने और साथ में लिया है एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तो अदरक लहसुन के पेस्ट के साथ और मिर्च के साथ इसको अच्छी तरह से चारों तरफ इसमें लपेट देंगे इसके, ताकि अदरक लहसुन अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाए, लग जाए chicken में, ऊपर नीचे हर जगह। और अब हम इसको 15 मिनट्स के लिए यानी कि 15 मिनट के लिए मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे। तो ये इसका फर्स्ट मैरिनेशन है और तब तक हम तैयार कर लेते हैं अपने मसाले, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है इनका। तो ये हैं सारे खड़े मसाले और अब हम इनको पैन पे और ड्राई रोस्ट करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया हुआ है डेढ़ चम्मच ज़ीरा। तो पहले पैन को गर्म कर लिया है और उसके बाद आंच धीमी कर दी है, क्योंकि हमें मसाले बहुत ही धीमी आंच पे भूनने हैं। ये है दालचीनी का टुकड़ा, चार लौंग और ये है हमारी दस छोटी इलायची और ये है जावित्री जिसमें चार टुकड़े कह लीजिए, चार स्टैंड्स हैं और जायफल है आधा। और यहाँ पे है काली मिर्च बीस पच्चीस। तो यहाँ पे काली मिर्च आप कम कर सकते हैं और हम इनको अब धीमी आंच पे या मीडियम, तब पैन गर्म हो जाने के बाद तो आंच बिल्कुल धीमी कर देना है और इनको हल्का भूनना है। तो मसाले हमको बहुत ध्यान से भूनने हैं, मसालों को बिल्कुल भी जलना नहीं है। अगर जल गए तो फिर हमारी डिश अच्छी नहीं बनेगी, तो इसलिए मसाले हमें बड़े ध्यान से भूनना है। अब यहाँ पे मैंने लिया हुआ है ये नारियल का बुरादा, तो ये भी एक टेबल स्पून है और इसको भी हम ड्राई रोस्ट करेंगे और हल्का ब्राउन होने तक। तो देखिए ये ब्राउन होना शुरू हो गया है। तो अगर गलती से आपके मसाले या ये भी जो हम नट्स ले रहे हैं अगर ये ज़्यादा जल जाते हैं तो फिर आप उसको इस्तेमाल ना करें, अदरवाइज़ ये पूरा इसका टेस्ट ख़राब कर देंगे, क्योंकि सारा फ्लेवर इन्हीं से आना है हमारी रेसिपी में। और अब ये देखिए नारियल तैयार हो गया है और अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ चिरौंजी, एक चम्मच बड़ा यानी कि एक टेबल स्पून, और ये है काजू, करीब पंद्रह काजू होंगे, क्योंकि इन सब से ही हमारी ग्रेवी तैयार होगी। उसका जो मसाला होता है एकदम मुगलई और थिक मसाला। तो ये देखिए इनको भी हल्का भून लिया है। मसालों को पहले भूनना इसलिए ज़रूरी है। अच्छा ये है देखिए हमारे पॉपी सीड्स यानी कि खसखस, इसको भी हल्का भून लिया। तो मसालों को भूना इसलिए पहले जा रहा है क्योंकि बाद में इसमें कोई कुकिंग नहीं होगी, हम हांडी में भूनेंगे नहीं, तो इसलिए मसालों का पका होना शुरुआत में ही ज़रूरी है। तो इन सारी चीज़ों को मैंने अलग रख लिया है और ठंडा होने के लिए छोड़ दिया है। और यहाँ पे अब मैं पैन में थोड़ा तेल डाल करके, ये हमारी एक मीडियम प्याज है जिनको पतला स्लाइस कर लिया है और इसको भी फ्राई करना है। तो प्याज से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इसको गोल्डन ब्राउन होने तक हम फ्राई करेंगे और उसके बाद भी प्याज को भी तल जाने के बाद अलग निकाल के रख लेंगे। तो ये सारे मसाले अब हमारे तैयार हैं। अब हमारे इनका जो नेक्स्ट स्टेप है वो ये है कि इसको पाउडर बनाना या पेस्ट बनाना। तो पहले ये जो जितने भी हमारे रोस्टेड मसाले थे और ड्राई फ्रूट थे, इन सबको मैंने ग्राइंडर में डाल दिया और अब इसको सूखा ही पीसेंगे, क्योंकि क्या होता है खसखस हमारा यानी कि जो पोस्ता दाना होता है या पॉपी सीड ये आसानी से नहीं पिसते हैं। तो मैं पहले पाउडर बना लेती हूँ, बाद में फिर इसमें एक कप पानी डाला। तो ये पानी डालने पे क्या होता है, जब पाउडर बन जाता है तो बहुत फाइन पेस्ट बन जाता है। तो अगर आपका मिक्सर अच्छा है या फिर कोई प्रॉब्लम है तो आप सिल बट्टे में भी इसको पीस सकते हैं, पर ध्यान रखें कि खसखस बहुत महीन पीसना चाहिए। और अब ये है हमारी प्याज। तो प्याज जो तली हुई है उसको भी हम आ, पीस लेंगे। तो पानी चाहे तो डालें या ना डालें, दोनों तरह से ठीक है। और इस तरह से यहाँ पे मैंने बिना डाली पानी डाले पीस लिया है। तो ये देखिए, ये प्याज भी हमारी तली हुई तैयार हो गई। और अब हम एक बॉल लेंगे, मिक्सिंग बॉल, जिसमें कि मैंने लिया है 300 ग्राम दही फ्रेश, बिल्कुल फ्रेश दही लेना है, खट्टा ना लें। नमक ले लिया एक टीस्पून, छोटा चम्मच, और ये आधा लाल मिर्च पाउडर है। तो मिर्च को आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लें। और ये हमारे सारे मसाले जो कि बहुत फाइन पेस्ट बनाया था, यही मेन मसाला है हमारा। और अब डालें इसमें ये प्याज तले हुए और पिसे हुए, इन सबको डाल के हम मिक्स कर देंगे बहुत अच्छी तरह से। और बस देखिए आप कितना आसान सा प्रोसेस है। अब ये chicken हमारा मैरिनेट हो चुका है पंद्रह मिनट के लिए और इसमें ये सारे मसाले डाल देना, पिसा हुआ जो पेस्ट हमने बनाया है मसालों का और दही का, इसमें डाल दें। और इसको हर जगह से, यानी कि इसके जो ये हमने पेस्ट बनाया है इसको chicken में हर तरह जाना चाहिए। तो अंदर बाहर चम्मच की मदद से या जैसे भी आप डालना चाहें इसको भर दें इसके अंदर, पूरी तरह से कवर होना ज़रूरी है। और अब ये जो बचा हुआ पेस्ट है इसको भी डाल दें। ढक करके फ्रिज में रखें दो घंटे के लिए। दो घंटे के लिए इसका मैरिनेट करें। और अब एक बड़ा पतीला लेके या कोई बड़ी कढ़ाई लेके उसमें दो बड़े चम्मच देसी घी डाला और इसमें डाल दिए मैंने पाँच छोटी इलायची और चार चार लौंगे और इनको थोड़ा सा क्रैकल होने दिया। इसका एरोमा आ जाता है घी में। और अब ये chicken को इसमें संभाल के रखेंगे क्योंकि मैरिनेट हो चुका है, ऑलरेडी सॉफ्ट है। और अभी तो आँच मीडियम है, मीडियम रखें और इसका जितना भी मसाला है वो सब इसमें, यानी कि जो पेस्ट है सब डाल दें।
तो पानी इसमें हम बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करेंगे, तो बर्तन में जो लगा है आप उसको चाहें तो एक दो टेबल स्पून पानी लेके उसको धो दें ताकि सारे मसाले निकल आएँ। बस उतना ही पानी डालें, इसमें पानी की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने ज़्यादा पानी डाला तो फिर टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो हल्का ही पानी डालना है और ये पूरा जो प्रोसेस है वो बिल्कुल धीमी आंच पे बनेगा ये। तो अब इसको हम ढाँक देंगे और अब इसको आटे से सील कर देंगे। तो आटा जो हम रोटी का बनाते हैं उस तरह आप आटा गूंद लें, थोड़ा ढीला रहे तो अच्छा है। और बस इस तरह से उसको हमें सील करना है ताकि इसकी जो स्टीम बन रही है उसी में ये गलेगा, वो बाहर ना जाए और उसी स्टीम में ये बहुत अच्छी तरह से हमारा chicken कुक हो जाए। तो ये मैंने सील कर दिया है। और अब हमारा chicken जले नहीं उसके लिए एक तवा रखा है गैस पर और उसके ऊपर ये पतीला, और अब आंच को बिल्कुल धीमा कर देना है और इसको हमें पकाना है 40 मिनट तक, बिल्कुल धीमी आंच पर। तो यहाँ पे 40 मिनट्स हो चुके हैं। अब मैं इसकी सील खोल रही हूँ। आटा क्योंकि गरम पतीले में लगा था तो ये थोड़ा सा टाइट हो जाता है, तो इसको आप संभाल के खोलें, जलने का भी डर रहता है। तो एक नाइफ़ ले लें, नाइफ़ की मदद से इसको खोलें, या फिर कोई शार्प एज वाला कोई चम्मच ले लें, या राइस वाला जो हम होता है ना, जिससे स्पून जिससे राइस निकालते हैं उससे आसानी से निकल जाता है, या कोई आप करछुल ले लें, कैसे भी करके इसको सील को खोल दें। और बस ये देखिए chicken हमारा बिल्कुल इसने थोड़ा पानी भी छोड़ा है। और अब इसमें जो ये ग्रेवी तैयार हुई है इसके ऊपर से चम्मच की मदद से आप ऐसे डाल दें ताकि घी भी ऊपर आ जाए थोड़ा सा इसमें। और अगर आपको लग रहा है कि इसमें और पकाने की ज़रूरत है तो पाँच दस मिनट इसको ऐसे ही और पका सकते हैं। पर और इसको चेक करेंगे अब हम कि ये गला है कि नहीं, और बहुत ज़्यादा ना चलाएं क्योंकि ये ऑलरेडी टेंडर दिख रहा है। और देखिए इसको मैंने नाइफ़ की मदद से थोड़ा सा पीस तोड़ा तो ये बड़े हल्के हाथों से एकदम बिल्कुल इसका बोन से अलग हो गया है पीस। इसका मतलब हमारा chicken तैयार है। तो अब चलते हैं इसकी सर्विंग की तरफ। अब गैस को बंद कर दें और सर्व करते हैं। तो एक बड़ी डिश या प्लेट लेके उस पर chicken को रख दें संभाल कर, क्योंकि ये गल चुका है और ये टूट जाएगा अगर आपने इसको संभाल के नहीं रखा तो। और साइड में ग्रेवी डाल दें। ये देखिए कितना अमेजिंग लग रहा है, कितना बढ़िया। और इसमें मैंने रखे हैं कुछ बॉयल्ड एग्स।
तो मैं इसके अंदर भी थोड़े से बॉयल्ड एग्स यानी कि दो तीन बॉयल्ड एग्स इसके अंदर फिल कर रही हूँ। वैसे तो इसमें राइस डाले जाते हैं, पर मुझे इसी तरह से पसंद है। और यहाँ पे मैंने इसको गार्निश किया है विद सिल्वर फॉइल, यानी कि ये जो हमारा चांदी वर्क होता है वो लगा दिया। भाई मुर्ग मुसल्लम है तो थोड़ा सा तो इसको रिच दिखना ही चाहिए। और ऊपर से डाल दिए तले हुए ड्राई फ्रूट्स, जिसमें कि काजू और बादाम है, जिनको मैंने फ्राई कर लिया था। और बस ये हमारा बहुत ही अमेजिंग लाजवाब टेस्ट वाला मुर्ग मुसल्लम तैयार है। घर में सबने खाया, सबको बहुत ही पसंद आया, बहुत ही अमेजिंग टेस्ट है। और इसको मैंने सर्व किया है धनिया पुलाव के साथ। तो ये धनिया पुलाव जो आपको ग्रीन दिख रहा है, ये बिल्कुल भी आर्टिफिशियल कलर इसमें यूज़ नहीं हुआ है। अगर आप कहेंगे तो मैं इसकी रेसिपी भी आपको शेयर कर दूँगी। तो तब तक आप इंजॉय करें murgh musallam। Thanks for watching Samad's Kitchen. Take care.